हलो फ्रेंट्स बहुत-बहुत स्वागत है आपका सुपर फास्ट स्टेडी एंड एक्सपेरिमेंट पर तो फ्रेंट्स इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं लिूब्रिकेंट्स के बारे में जिनको यूज किया जाता है डि राई प्लांट्स में जिहां इस पंज आयरन डिविजन में इस वीडियो में हम ग्रीस के बारे में बात करने वाले हैं और कुछ सॉलिड लूब्रिकेंट्स के बारे में बात करने वाले हैं तो friends ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से related videos इस YouTube channel पर मैं upload करता रहता हूँ 930 से ज़्यादा videos जो है अब तक मैंने upload कर दी है और मैं regularly नए नए videos जो है वो upload करता रहता हूँ अगर आप मेरी channel पर नए हैं तो please इस video को like करें और channel को subscribe करके bell icon को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए video का notification आप तक पहुँच पाया तो फिलाल इस video को start करते हैं बने रहेगा video में अन्तिता है तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं kiln cooler के sleep seal के वहाँ पर सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है SG680SS को इसके अलावा SG460SS को भी यूज़ किया जाता है का भी यूज़ किया जाता है EP2 grease का भी यूज़ किया जाता है kiln cooler के गर्थ gear और pinion के arrangement में कौन से grease को यूज़ किया जाता है तो वहाँ पर यूज़ किया जाता है आपका SG1000SS को भी यूज़ किया जाता है GA800 को भी यूज़ किया जाता है GA400 को भी यूज़ किया जाता है Spray Lube 1250 को भी यूज़ किया जाता है Kiln cooler के tire और support roller के external surface पर जहाँ पर वो contact में आते हैं आपस में वहाँ पर solid lubricants को यूज़ किया जाता है graphite powder और graphite blocks को यूज़ किया जाता है अगर हम बात करें kiln के tire और जो chair pad है उनके बीच lubrication की तो वहाँ पर easy bars का इस्तमाल किया जाता है कुछ इस तरह से दिखते हैं easy bars जैसा कि आप image में देख रहे हैं इसके अलावा grease का भी इस्तमाल किया जाता है जैसे कि copal का 1000, copal 1000 और copal 500 इनका भी use वहाँ पर किया जाता है conveyor belts की bearings में ID fan, DD fan, ABC fan, CB fan और आपके जितने भी pumps हैं ABC pump, utility pump, hot well, cold well pump और low compressors इन सभी की bearings में EP2 grade के grease का इस्तमाल किया जाता है lubrication के लिए तो ये थे कुछ common grease और solid lubricants जिसका इस्तमाल किया जाता है DRI plants में इसके अलावा भी और अगर कोई दूसरी grease आपके हाँ use किया जाते हैं तो आप बिल्कुल comment करके बता सकते हैं तो friends उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी अगर 1% भी ये वीडियो आपको helpful लगी हो तो please like कर दीजेगा चैनल को subscribe कर दीजेगा फिर से मिलेंगे next वीडियो में तब तक के लिए आल वीड़ा